सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी पतजड हुए बिना, पेडों पर ने पत्ते नहीं आती, कटनायों और संघर्ष सहे बिना, अच्छे दिन नहीं आती जिन्दगी में रिक्सल लेने से कभी मढ़ डरू, या तो जीत मिलेगी, और हार भी गय तो सीख मिलेगी आनन में वचन मत दीजिए, क्रोध में उत्तर मत दीजिए, और दुख में निर्ने मत लीजिए आज का पंचांग, साथ माश्य दोहचार बीस, दिन शनीवार फागुन माश के शुकलपक्च की द्वादशी तिथी, सुब नौ बच कर 29 मिलड तक रहेगी इसके उपरान त्रयोदेशी तिथी प्रारम होचाएगी पुष्य नामक नक्षात्र, सुब नौ बच कर 5 मिलड तक विरजमार रहेगी इसके उपरान अशलेशा नक्षात्र प्रारम होचाएगी आज का राहू काल, अर्थात असुपसम में सुबह नौ बच कर 16 मिलड से, दस बच कर 46 मिलड तक रहेगा आज का भी जीत महुरत, अर्थात, सुपसम में सुबह ग्यारा बच कर 49 मिलड से, बारा बच कर 35 मिलड तक रहेगा आज अंद्रमा करकरासी पर संचार करेगी और आसूरिय कुम्हराशी पर रहेंगे तुलरासी सात मार्श दोहशार बीस दिन शनीवार अपनी नई सफलता को दुश्रे लोगों के साथ शेयर करें उनसे भी जो आप पर निर्भर हैं अभी आप भागेशाली मैसूस कर रहें हैं शोधानी से नेटवर्किंग करें और सुनेश्चित कर ले की कौन आपका दोस्त है और कौन दुश्मन उन रिष्तेदारों के साथ समय व्यतित करें जिने आपकी जरुरत है आपका मोड आज खुशनुमा रहेगा लोग आपकी तारिप करेंगे और मदद करेंगी नमरता के साथ थोड़ा धीरच आपके काम को और भी असान बना सकता है खुद पर और दूश्टों पर विश्वास करना आज का मंत्र है शांत पर लक्ष साधू अगर आप चुग भी गय तो आपका निसाना तारे पर तो लग ही सकता है दोस्तों का शह योग मिल सकता है, धनलाब हो सकता है वेवशय में उन्नती के योग बन रहे है नेडना लेने के लिहास से आज के दिन आपके लिए काफी अच्छा है किसी पुराने मित्र से मिलने का दिन है आज अब आतनो विश्वास से परिपूर्ण रहींगी मानना है, नेरासा को अपने उपर हावी ना होने दी किसी भी तरह से अपने आपको मोटिवेटेड और उश्याहित रखी शोधानिया, अच्छा आपका जीवन साथी के साथ जगड़ा हो सकता है धनानी हो सकती है, कोशिश करना चाहिए कि माता के साथ संबन अच्छे हो क्योंकि हमारे जीवन में माता पिता का आशिरवात बहुत आवश्यक है पर वारिक जीवन में तना होने के कारण काम काज में वैवधान उत्पर नहो सकता है लव लाइफ की बात करे तू समूई या कलब में भागीदारी आपकी समाजिक सरकर को बढ़ाएगी नए साथे से आज मुलकात होगी अपने दिल के भवनाओं को एक दूश्रे से जरूर सेयर करी यात्रा के समय दुरगटना या समान चोरी हो सकती है ध्यार रखे आप अपने आप में आज अजीब से उर्जय मैसुस करेंगे आपके सहकर्मी और दोस्तों दोनों आपकी हर काम में मदद करेंगे और साथी आपकी तारिब भी करेंगे आपका पूरा मुड आज एंजोय करने कहें आप अपने साथी के साथ अच्छा समय व्यतित करेंगी करियर की बात करें तो अज लग के साथ होने साथ आपका पूरा दिन शुब रहेगा अपने साथी और सुबचिंतक के साथ बाचित आपको नए विचर आ सकते हैं जो आपके लिए फायदे मन्द होंगी किसी समू या सोसाइटी में सामिल होकर आप इन पलों को एंजोय कर सकते हैं पेश्वर रूप से आज आप खुद को दुनिया के सिर्शे पर मैसुस कर रही हैं लेकिन ऐसे में आपके एहंकार में भी बढ़ोतरी हो शकती है आपकी सभी योश नयप पूरी हो सकती है और आप खुशी मैसूस कर रही हैं एक नया रिस्ता बनने के भी असार है खुद पर और दुसरों पर प्रिस्वास करना ही आज का मंत्र है सेहत की बात करे तू आज अब तनाव को काबू में रखने की कोशिश करे आप पाएंगे कि बलड प्रेशर बढ़ने का कारण टेंशन है और यह वही समय है जब आप बलड प्रेशर को बढ़ने से रोक सकती है बढ़ता तनाव आपकी सेहत और जिन्दगी को प्रभावित कर शकता है जिसे आप देख नहीं पा रही है इसलिए खुश समय निकाल कर दियान में बैठे ताकि आप अपनी दिमाग को ठंड़ा कर सकी और पाचन क्रिया को मजबूत करें आज का उपाए आज अब पीपल के पेड़ पर जल अरपित करें और घी का दीपक जलें दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलेगा मिलते हैं अगली वीडियो में आपका देश शुग हूँ